कि नमस्कार मैं हूँ राउल शर्मा आप देख रहे हैं स्पेर नाय नियूज स्वागत आपको अमारे इस खास प्रोग्राम राशियों के सितारे में आखिर क्या कहती हैं आपकी राशियां और किस राशी वाले को आज होगा लाब हम आपको बताएंगे तो ध्यान से सुने राशिफर शुरुआत करते हैं पहली राशी से मेश राशी आज आपका दिन आपके अनुकूल नहीं है आज आप बीमार पड़ सकते हैं पैसे का लेन दिन थोड़ा संभल कर करें यानि कि आज आपका दिन अच्छा नहीं है तो कोशिशे करें कि पैसा जहां भी लगा रहे थोड़ा संभल कर लगाएं और कोशिशे करें कि पैसा आज ना लगाएं वहीं आज आप अपने स्वास्त का भी धान रखे क्योंकि आज आपका स्वास्त खरा हो सकता है वरिश अपरास है आज आपका दिन शुब है व्यापार में आपको सफलता मिलेगी मित्रों के साथ औ आपके और आपके परिजिनों के बीच में ताल मिल और बढ़ेगा और अच्छा ताल मिल रहे गा में तुर्वास सामाजिक दिष्टी से आपको मांसमान मिलेगा सांसारिक जीवन अच्छा रहेगा आप नया काम कर सकते हैं यानि कि अगर आज आज आप सोच रहे हैं कि का अच्छा है दाम पत्ते जीवन भी आपका आज अच्छा है अनि कि आज आपका दिन शुब है करकराश आज आप पूजा पार्ट में व्यस्त रहेंगे आपका मन थोड़ा सा विचलित हो सकता है लेकिन आपका भाग या आपका साथ दे रहा है और आज आपको धनलाब भी ह पूजा पार्ट में आज आप व्यस्त रहेंगे सिंग्र आज आप अपने मन में कोई नकरात्मक चीज ना ने दें परिवार के प्रति रवया अच्छा रखें वैसे आपके दिन आज ग्रहों के अनुकूल नहीं है यानि आज आप कोशिश करें कि घर से बाहर कम नहीं अग होगा मन में कोई नकरात्मक चीज ना आने दें कोई निगेटिविटी माते ना सोचें और अच्छी बाते सोचें सकरात्मक चीजों को सोचें जिससे आपको फायदा होगा और साथ ही साथ आज आप कोशिश करें कि अपने काम पर पूरा फोकस करें इधर उधर की बातों प आज आपका दिन अच्छा है सामाजिक कामों में आपको लाब मिलेगा आज आफिस में आपके काम की प्रशंसा हो सकती है यानि कि आज आपको सामाजिक कामों में लाब मिलता वा नजर आ रहा है आज आपको आफिस में आपके काम की प्रशंसा हो सकती है आप जो काम करने वाल माता पिता का आशिरवाद आपके साथ रहेगा आज आपका दिन अच्छा है यानि कि आज आपको शुप समाचार मिल सकता है कोई भी शुप समाचार हो परिवार से संबंदित हो नौकरी से संबंदित हो व्यापार से संबंदित हो वही माता पिता का आशिरवाद आज आपके और फ्रृष्चिक रासिए आज आप विदेश चाठर पर ना जाए आज आप वाद विवाद में ना पड़ें किसी से बहंस ना करें आज आप नहीं है कि soil विदेशन फ़ेल ना कूषिच करें घर पर ही रहें और किसी दूसरे काम में आप खुद को ना डाले तो हाज आपको लाब नहीं मिलेका दनम राशी काम को थोड़ा सा समघ करें एक आप दिन किसी बात को लेकर परे रहे यानि कि आज आगर जमीन जायदा से कम कर रहें तो थोड़ा सा समझाज चाएं क्योंकि पेपर्ष्ज जो होते हैं उसको इतनी तरीके से आज आज आप नहीं कर पाएंगी आज उतना अलाब आपको अच्छा है व्यापार में आपको तरक्की मिल रही है नौकरी में भी आपको तरक्की मिल रही है आर्थिक लाव होगा यानि कि आज आपको फायदा मिलता हुआ नसर आ रहा है तो यह सब चीजे हैं जिससे आपको बड़ा फायदा होगा और सबसे बड़ी बाद तो यह है कि आज आपका दिन आपके लिए बहुत शुब है कुम्बरासि आज आप वाद विवाद में ना पड़ें धार्मिक कार्यों में ज्यादा खर्च जो है वो आपका हो सकता है इसलिए आज आप धार्मिक कार्यों से जोड़े रहें धार्मिक कार्यों से जब जोड़ते हैं इंसान तो फायदा होता है जो कि भगवान का आशिरवाद मिलता है और अपने आप सारी दुख तकलिफे दोर हो जाती है तो आज आप वाद विवाद मिना पड़े और तहर्मिक कार्डियों से जितना हो सके जुड़े इससे आपको फायदा होता है आज आप नया काम शुरू कर सकते हैं धनलाब होगा व्यापार में आपको तरक्की मिलती हुई नजर आ रही है जो गरहें आपके हैं वो बिल्कुल ठीक है आज आज आपका दिन अनुकूल है और आपको दिन जो है वो बहतर है आपको लाब मिलता हुआ है आपको लाब मिलता है